हेलो फ्रेंड्स वेलकम अन्मा यूटूब चैनल सक्सेसिस्टी स्वागते आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल सक्सेसिस्टी में आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परिवहन वायू यान प्रभाग हिंदुस्तान एरोनेटिक्स लिमिटेड क अप्रेंटिस की तो यहाँ पर हम उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो लेकर आये हैं और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसमें क्या क्या एजुकेशन क्वालिपिकेशन है कैसे आपको इसमें आवेदन करना है तो यहाँ पर लिखा गया है अधिसुचना विशाई ट प्रशिक्षन के लिए आईटिया उत्तिर्ण हCVT या NCVT पात्र उम्मिद्वारों से ओनलाइन आमंत्रित किये जा रहे हैं अब ब्यर्तिस अनुरों देकि अधिसुचना वो ध्यान पूर्वक पड़ने के उपरांध ही आवेदन करें इसके बाद यहाँ पर लिखा है उम उम्मिद्वार की न्यूनतम आयू प्रकाशन की तिथी को 18 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए तता उम्मिद्वार की अधिक्तम आयू सीमा 27 वर्ष है इसके बाद दिखा गया है कि उम्मिद्वार के पास निर्धारी तक्निकी या गेर तक्निकी ट्रेड में क्राप्ट्समेन योजना के अंतरगात NCVT या SCVT प्रमानपत्र होना चाहिए निर्धारी ट्रेड की सुची सनलगन है उसके बाद लिखा है कि जो उम्मिद्वार पूरो में अप्रेंट्शिप कर चुके हैं या अनि संस्तान से अप्रेंट्शिप कर रहे हैं वो इसमें आवेदन नहीं करे या फिर वो आवेदन के लिए पात्र नहीं है इसके बाद लिखा गया है कि एक वर्ष या उससे अधिक का कार्यानुभव रखने वाले उम्मिद्वार आवेदन करने है तो पात्र नहीं है इसके बाद लिखाए कि उम्मिद्वार के पास आईकर विबाग भारत सरकार पेन कार्ड होना चाहिए और यहाँ पर लिखा गया है कि कोपा में National Trade Certificate National Council for Occasional Training NCVT या SCVT द्वारा जारी किया गया होना चाहिए इसके बाद लिखाये कि चायनी तब रचीज़ा की प्रसिक्षन होदी एक वर्श होगी इसके बाद फ्रेंट्स अगर हम निर्धारित ITI ट्रेड की सुची और शेक्षिनिक योग्यता अगर देखे तो यहाँ पर लिखा गया है फीटर तो फीटर ट्रेड के लिए सेक्षिनिक योग्यता है दस प्लस दो शिक्षा पदितिक अंतरगत विज्ञान योँ गणित के साथ कक्षा दसवी या उसके समगक्ष परिक्षा उत्तिरन तो यहाँ पर सभी फीटर और टर्नर के लिए यहाँ पर विज्ञान और गणित लिखा है उसके बाद मेकेनिक रेफ्रिजरेशन मेकेनिक मोटर विकल कारपेंटर के लिए केवल दसवी लिखा गया है फिर उसके बाद अगर हम देखे तो इलेक्ट्रिशन और इलेक्ट्रो के साथ होना चाहिए तो फ्रेंस जैसा कि इसमें लिखा गया है कि विज्ञान और गणित विशय के साथ उत्तिर्ण हो उसमें आपको ध्यान रखना है कि आपकी दस्वी क्लास जो है उसमें विज्ञान और गणित विशय होना जरूरी है और जिसमें नहीं लिखा है ऐसा केव दस्वीक अक्षा लिखा है तो उसमें आप विज्ञान या गणित ना हो तो भी आवेदन कर सकते हैं इसके बाद चयन प्रक्रिया के अगर आप करें तो चयन प्रक्रिया में लिखा गया है कि प्रत्यक ट्रेड के लिए अहरता परिक्षा में पराप्त किये गए अंको पर तेंथ दोनों मांग गया है और तेंथ की जो मेरिट बनेगी वो 70% बनेगी और 30% जो है वो ITI का जोडेंगे तो इस टाइप से आपकी 100% मेरिट बनाई जाएगी जिसमें से 70% वेटेज आपका तेंथ क्लास का रहेगा और 30% वेटेज आपका ITI का रनने वाला है इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है आरक्षन अप्रेंटिस अदिनियम के अनुसार लागू होगा और उसके बाद लिखा है कि चाइनित उम्मिद्वारों को चिकित्सी परिक्षन होगा और उन्हें अपने जन्दपत के कम सहायक सर्जन की रेंक के सरकारी चिकित्सा अधिकारी द्व स्वस्तगोशित किया जाना आवशक होगा इसके बाद यहाँ पर लिखाए कि उम्मिद्वारों को अपने निवाजिस इस्तान के पुलीस आयुक्ति पुलीस अदिक्षक दौरा पुलीस अनपत्ति प्रमाग पत्रवशि प्राप्त करना होगा और इसके बाद लिखाए कि अधियरती वर्दमान में सेवा निवरतिया दिवंगत एचेल कर्मचारी के आश्रीते तो वे अपने आवेदन मानव संसदन विबाग से अगर सारित करवाकर ही जमा करें इसके बाद प्रिंट्स यहाँ पर अगर हम इंपोर्टेंट डेट की अगर बात करें तो यहाँ पर 10 नवंबर 2020 लिखी गई है 10 नवंबर 2020 तक आपके जो आवेदन है वो वहाँ पर पोट जाने चाहिए जो इन्होंने डेट दी है उस डेट को आपके आवेदन वहाँ पर लिमेटेड वायू परिवहन वायू यान प्रभाग डाकगर चकेरी जिला कानपूर पिन कोट 2808 तो यहाँ पर नोट में लिखा गया है कि आवेदन पत्र साधरन डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से निमनलिकित पते पर बेजे तो आपको आवेदन पत्र इस पते पर ब जो है वो सबसे निचे इस PDF में दिया गया है आवेदन पत्र के साथ सललगन किये गए प्रपत्र की जाथ सुची तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या बेजना है अप्रेंटिस पंजिकरन संक्या को दर्शाते हुए पंजिकरन और प्रोफाइल कोपी सललगन करे तो आपक इसकी प्रोफाइल का प्रिंट आउट यहां पर बेजनी है इसके बाद हाई इसको लंक पत्र या प्रमान पत्र आपको टेंथ की मारकशीट बेजनी है इसके बाद आई ट्याई अंक पत्र या प्रमान पत्र आपको बेजना है इसके बाद आपको आधार काड की स्वप्रमान चाया प्रति आपको बेजनी है और EWS प्रमान पत्र की सौ प्रमान चाया प्रति भी आपको यहाँ पर बेजनी है अगर आपके लिए EWS की कैटेगिरी में आप आते हैं तो इसके बाद यहाँ पर आपको दिनांग लिखना है और आवेदक के अस्ताक्षर करने है यह पेज भी आपको बेजना है फ्रेंड्स और इस पेज के बाद यहाँ पर आवेदन पत्र दिया है यह आवेदन पत्र भी आपको यहाँ पर बेजना है तो आविदन्द पत्र में सबसे उपर लिखा गया है H.A.L. T.A.D. कानपूर में अप्रेंट्शिप प्रशिक्षन के लिए I.T.I. उतिरन उम्मिद्वारों के चयन हेतु आविदन्द पत्र और अंतिम तिती है 10.9.2020 इसके बाद ये पूरा आविदन्द पत्र आपको फिल कर लेना है और फिल करने के बाद आपको जो भी उपर लिखा गया है वो सारी डोकुमेंट्स आपको सेल पर टेस्टेट करके और इसके उपर आपका फोटो लगा के मैंने जो एड्रेस बताया है और यहाँ पर जो एड्रेस लिखा गया है उस एड्रेस पर आपको ये सारी जानकारी और ये आविदन्द पत्र भेजना है तो फ्रेंट्स आई होप वीडियो आपको समझ में आये होगा इस वेकेंसी को बरने में ये दियान रखे कि आपका जो आविदन्द पत्र है वो वहाँ पर पोस्ट आपिस के द्वारा 10 तारिक 10 नवंबर 2020 से पहले पहले पहुँच जाना चाहिए ये प्रेंट्स आपको ध्यान रखना है तो आपको जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसमें आविदन करना है मिलते प्रेंट्स नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए